हाद दोस्तों जियो गुर्जी क्लासेंज में आपका स्वागत है मैं रोई शर्मा सब्जेक्ट अपना जोग्रफी देखिए लेसन नम्बर साथ हमारा चल्रस का नाम है बुवाकरतियां तता उनका विकास देखिए आज हम पढ़ेंगे निक्षिपित इस्थर रूप के बार मैं आपका ऑंगये कैसे चुना छेत्रों में बंति है ये कन्द्राससे थोड़ा जुड़ा हुआ है क्यों जुढ़ा वथ सुनीं निक्षिपित इस्थर स्वरूप जो है और वह बुझ चूना छेत्रों में जमने से बनने वाली आक्रतY और यह आक्रती किसी किसी होगी चूने की होगी इसमें तीन आक्रतिया बन रही है इस्टेलेकाइट्स इस्टेलेगमाइट्स और इस्थम यह तीन प्रकार की आक्रतिया इसमें बनती है आप रिखिए यह बनती कहां पर है तो मैं बतागो आपको यह तीनों की तीनों जो आक्रतिया है वो कहा होती है दुबारा सुन लीजिए देखिए यह आपकी पनत होती है इसमें मैंने आपको पढ़ते करके बताई थी यह जो कठोर चठाने होती है कठोर चठान और यह चूना छेत्र और यह फिर कठोर चठान अब होता क्या है अब तीनों आकती कहां बन रही है इस जगे बन रही है यहां पर होता क्या है कि आपका जो चूना छेत्र है ये चूना छेत्र ये तो हो जाता है कई बार गायब सा और यहां पर एक रिक्तिस्तान सा बन जाता है ठीक है रिक्तिस्तान बन गया अब क्या होता है कई बार चूने की मा जब पानी इसमें प्रवेश करता है इन कठोर चटानों से तो चुना गुलेगा बेशिकले चुना गुलता है पानी के साथ मिलेगा तो होता क्या है अब इसे चटान मानिए देखिए यह चटान है यहाँ पर आपका चुना है यह आपका कौन सा है चुना छेत रहे ठीक है और यह आपकी नीचे की फर्स है यह आपकी फर्स है जो की कठोर चटान की फर्स है यह आपका है चुना और उपर भी आपके फत्तर या कठोर चटान है अब देखें बिल्कुल सा डाइगराम इसका बनेगा अब आपका पानी देखें उपर से आता है जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको यहां से पानी कठोर चट्टानों से दरानों से होते हुए चूना चेत्रों में आया था आया था कि निया था और पूरा का जब तक है गुलने लखता है घुलते ही क्या होता है देखें चूने के सांब बात चल ह्या जमने की जमने से बने वाली आकर्ति की तो पहली आकर्ति की लिए है इस ओड़ा किया है यह होता है जब पानी आता है इस चूने के साथ मिलता ही खullie name कर कि तपकना शुरू करता है अब क्या होता है कि इसका वास्पिक रड़ भी होता है चुने का जब सूखेगा तो तक बात हमारी निक्षेपण की प्रक्रिया से चल रही है यह इस चले का सीकते हैं उपर से पानी आता है इसको भूलाता है फिर नीचे तपकने लगता है तो इस से इस तरीके सी देखो ऐसे कई बार आपने देखा होुगा चूना किस तरीके से सूख जाता है आपका फ्रिज है उसमें आईस का बोक्स जो होता है उसमें आप देखना उपर से कई बार ऐसी आकरतिया बन जाती है इस तरह गए देखो ऐसी ऐसी आक्रतिया बन जाती है दिखा ना आप लोगों ने तो आपके ऐसी आक्रति चुने की बन जाती है वो बनती है कैसे चुने की जब चुना पानी में भूलता है और नीचे की ओर जब वो टपकने लगता है तो वो अब इस कंद्राओं की छत से इसका जुड़ा के आकरतिया बनती है इसकी तो बनेगी बनेगी ठीक है यह कैसे बनेगी मैं बताओंगा लेकिन यह जो आकरती बनी है यह वाली ऊपर से तपकता हुआ और सूख जाये जैसे कि ice जो होती है हमारे icebox के अंदर जो उपर से टिकोने टाइल के लटकते वे आपको दिखाई देते इस तरीके से, आइस बॉक्स की बाद कर रहा हूँ मैं न, तो वैसे ही चूना चैत्रों के अंदर, जो कंद्राई की छट होती है, यहां पर इस तरीके से तपकते वे, लटकते हुए यह चूना सूख जाता है ठीक है? उपर से यह जो भाग होते है यह को होते है चोड़े ठीक है? मोटे होते है लेकिन नीचे आते आते हैं यह क्या हो जाते है? खोड़े सक्रे हो जाते है ठीक है? नुकिले टाइप के हो जाते है इसको तो हम बोलते हैं क्या इसको तो हम बोलते हैं इस्टेलेकेटाइट मतलब पहला यह है यह जो आकरती है वो यह है इस प्रकार की आकरती ठीक है चुने की अब हम बात करते हैं सेकंड नमबर की इस्टेलेकेटाइट होता क्या है यह कंद्राओं से फर्स पर नीचे फर्स पर जब टबकल चालू होती है चुने की तो नीचे की फर्स के ऊपर नीचे से ऊपर की और बनती हुए आकरती नीचे से ऊपर की और बनती हुए आकरती कैसे ज साथ कि तयार हो जाते हैं देख को एसी हैं सहिंन ऐएंपस आकर्ति बन जाती है मतलब यह टकन चालओती है और नीचे पहले नीचे लेको आप जैसी है तपकन चाले हुई और पहले यहां पर इखटा हुआ, फिर थोड़ा और इखटा हुआ, फिर थोड़ा और इखटा हुआ, फिर थोड़ा और इखटा हुआ, ऐसी, तो यह चूने के तपकने से, इस लाएं को गोर कीजिए, यह कंद्राओं से नीचे, फर्स पर तपकन, चून इनको हम नाम il our speech युटER NOT सबमें ठीक है अब बच इस थमग होता क्या स्थर भाष six वर से पानी ओता है और चूने को लेकर आता है नीचे की साहई ऐसे और उपर से ही कई बाद इसी आकुरती से पानी नीचे कि और चूना जो टपकन है वो नीचे से चलू हो जाता है और उपर से नीचे आती है फिर ये नीचे से उपर जाती है फिर और नीचे से उपर आती है फिर ये ये आपसने क्या हो जाती है मिल जाती है जैसे दुबारा सुलीजिए भाई आपके उपर से चूना गुला पानी के साथ में और टपकन तो ऐसी आक्रतिया जो ऊपर से और नीचे से जब यह दोनों जब आपस में मिल जाते देखिए मिल गए ने दोनों इसको हम बोलते हैं इस थंब इसको हम क्या बोलते हैं अब यह पूरा इस थंब बन गया खड़ा इस थंब समयाईवाद इस्टेलेगाइट्स में होता क्या है जब मोटाई में उपर से लटकते हुए इस थंब आपको दिखाई देंगे लटकते हुए जो उपर से मोटे नीचे से नुकिलियर है उसे तो हम बोलते हैं इस्टेलेगाइट्स और नीचे से ऊपर क्यों जब चुना स्फ्थर्मने से जब गवास्टिकरन होता है मैं बताओं आपको कैसे होता है अधीपतर निक्षेविद स्थर भूप कंद्राओं की भीतर बंथे जो मैंने बता दिया आपको चंद्राओं की छसे लगकर ही ये बंदतें सब नीचे उपर यहीं पर चुना होता है और यहीं से घुल गया जब इस जलका वास्पिकरण होता है तो गुला हुआ जो जल होता उसमें कैल्शियम कार्बोनेट का निक्षेपड शुरू हो जाता है दीरे दीरे सूखना सुरू हो जाता है यह फिर हम कहें कि यह चटाने छत से जलका वास्पिकरण जैसे से होने लगता है तो अंदर उपस्ति जो कार्बोनेट एक्साड होती है वो गैस मुक्त हो जाती है तो कैल्शियम और कार्बोनेट की चटाने धरातल पर टपकन से और छती जवस्ता निक्षेपड से ऐसी आकर्टियों का निर्मान हो जाता है कुल मिलाके बात ही हो गई कि इन चूना चेत्रों का जब वास्तिकरण होता है इतनी रामायर तो मत जाहिए इतनी सी बात समझा रहा हूं मैं आपको चूने का जब वास्तिकरण होता है तब इसका जमाव सुरू हो जाता है जमाव सुरू होता है तो ऐसी आकर्टियों का निर्मान प्रारण हो जाता है करता हूँ कैसे लिखना है वह देखेंगे किस डाइग्राम का उतार लिए यह डाइग्राम भी आपको आपकी मुख में नहीं मिलेगा यह बिल्कुल परफेक्ट डाइग्राम मैंने आपके समझाया यह तो आपकी स्थम्ब हो गया यह आपकी इस तेला का इस हो गई और यह उ तो इसे पहरी लाइन आपको क्या लिखने है देखें अधिकतर को चूने का निक्षेपण कंद्राओं के बीतर होता है तेक है अनदर होता है स्धान के अंदर तेदेन निक्षेपण इस्थल रूप कंध्राउं के भीतर होता है यह आपका इस्थान भी हो पता चल गया कि निक्षेपन इस्थल फरूप जो है जो सट इस तर के निकांड के जमने से जो आकरती है बंती हो कहां बनती है कंद्राओं के भीता थीक है जो जगए स्थान खाली ऑजाती है, अब आगे सुन कि लेखेंगे कि चुना फट्र चटानों में हुखेता है रसाइन केल्शियम क्यार्गोमेट मुख्यक दीजि टिए लेम simples चुना में decrease च अतोory चटानों में क्या उपसित होता है है वुखेत रेसाईल रश्यम कीकैल्शियम कि कार्गोमेट उपास्तित होता है, हो गया, तेल्शियम कार्बोनेट यहां पर उपास्तित होता है, अब होता है, यह पाने के साथ क्या करता है, सिगरता से घुल जाता है, अब चूने पाने के साथ घुल गया, अब होगा क्या, अब इसका वास्पी करण होता है चूना जमने लगता है अब जब वास्पी करण होगा जब यह तो जमने लगेगा तो क्या होगा यहां पर निक्षेपन प्रारण हो जाता है जमने का मतलब क्या होता है निक्षेपन प्रारण हो जाता है या पर ऐसे भी लिख सकते हो, या इस लाइन को आप ऐसे भी लिख सकते हो, इस लाइन को कैसे लेखोगे, जब चटानों की छस से जलका वास्पिकरण होता है, तो साथ में कारबंडा एक सेट भी क्या हो जाती है, मुखत हो जाती है, गैस आउट, भार सुखना चलू, ठीक है जब चटानों की छस से जलका वास्पिकरण होता है, तो कारबंडाई ऑक्साइड मुक्त हो जाती है, ठीक है, वास्पिकरण भी हो गया, कारबंड एक सेट भी गायव हो गई, तो कैल्सियम कारबोनेट के चटानी धरातल पर टपकने से निक्षेपन जैसे आकरती बनना सुरू हो जाती है, ठीक है, इसको मेंशेट ने दीजे, तो कैल्सियम, बताया था आपको मैं के तपकन से निक्षेपन प्रक्रिया द्वारा इस्थल आकरतिया बनना सुरू हो जाती है, और वो आकरतिया कितनी है, देखिए, यहां पर लिख देता हूँ, निक्षेपन कापर चूना सेत्रों में, बनने वाली आकरतिया मुख्यत है, मुख्यत है, तीन है, कितनी है, तीन आकरतिया, पहली आकरती कोन सी बताईजी मैंने, इस टेलेकाइड़ इस टेलेकाइड़ लेकटाइड़ टीक है पहली आकरती तो आपकी यह होगी दूसरी आकरती मैंने कौन से बताएफ्टी इस टेलेकाइटब ने इसके आकर्ति कौन से बताई ते इस थंब यह तीन आकर्ति मैंने आपको बताई थी ठीक है अब इसके बारे में क्या एक्स्प्रेइंग करना बिल्कुर से बताएंगे आपको यहां तक संद में आ गया होगा यहां तक उताल दीजिए देखिए आगी कर बढ़ते हैं, तीन मैंने आपको आकरतिया बताई थी, बना कर भी दिखाई थी, एक बर बर फिर से इस आकरतियों को एक्स्प्रेम कर देता है, तो जिसे आपके समझ में आ जाएगी, देखिए, ये आपकी छत है, अब मैं इसका डाइगराम बना रहा हूँ केवल इसका डाइगराम, ये आपकी छत है, कौन सी छत है, कंदराओं की छत है, क्योंकि ये कंदराओं की छत पर ही बनते हैं, तो पहले तो मैं इसकी परिवाशा लेक देता हूँ, क्या, देखिए, ये है इस्थल रूप, कंदराओं की छत पर बनते हैं, ठीक है, मतलब ये का बंथ हैं मोटाई में लटकते हुए ठीक है कंद्राओं की आँ यह मोटाई में कंद्राओं की छत से लटकते हुए जिसमें आधार पर मोटाई जैर आधार पर क्या? मोटाई पर अंत में अंत में छोटे नुकीले भाग में यह चुना जम जाता है अब चलिए इसका डाइगराम बना लेते हैं क्या कहना है देखिए यह सलसुरूप कंद्राओं की छत पर बनते हैं यह लोग कंद्राओं की छत बना दी मैंने ठीक है? फिर क्या कहना है? यह मोटाई में कंद्राओं की छत से लटकते हुए ऐसे जिसमें आधार पर मोटाई यह क्या है? यह यह आधार है आधार का मतलब उसका बेस जहां पर वो लटकता है चिपक के तो यह इसका तो गया मोटाई ठीक है? और अंत में अंत का मतलब नीचे की साइड ऐसे ये नीचे की साइड छोटे वाइन नुकीले भाग अब ऐसे अब इस प्रकार की आकरती आपको इसमें देखने को मिलती है मतलब उपर से चूना गुलता है और फिर वो नीचे आता है तपकता है और उसका वास्पिकर्ण हो जाता है इससे कि मैं आपको एसकी आकरती आपकीि से लगाइडस की होती है जो उपर से चोड़े नीचे से सकरे होते हैं नुकीले नुकीले अंत में जाकर मोटे कहां पर आधार पर यह सब चूने के बने हुए चली सेकंड पॉइंट पर जाईए इस टेलेगमाइट्स अब इसमें क्या होता है तो सुन लेजे यह कंद्राओं से नीचे फर्स पर तपक चूने के फर्स से नीचे से ऊपर की और बनने वाली आकरती ठीक है यह कंद्राओं से तपकते तपकते चूना यह कंद्राओं से तपकते चूने चूने का भाग फर्स पर नीचे ठीक है फर्स पर नीचे नीचे से ऊपर की और बनने वाली आकरती होती है अब देखो इसका भी डायग्राम है यह लीजे कंद्रा की चट बूर रहा है न यह कंद्राओं से तपकते वे चूना का भाग फर्स नीचे की साइड की फर्स अब यह फर्स होगी आपकी यह तो गई कंद्राओं यह कंद्राओं इच्छा तो गई और यह क्या होगी फर्स अब यहां इस तरीके से इसके आकरती बन दी बोली आवी बाद में मतलब होता क्या है उपर से चूना भुलता है नीचे टपकता है और नीचे सिर्फ उपर की ओर बढ़ता हुआ दिखाए देता है जो अब यहां पर आधार चोड़ा उपर सकरा होता है यह इसका उल्टा होता है समय बढ गया इस थम्ब ठीक है यहां तक समय आ गया होगा यहां तक आप उताल लीजिए देखें आगी करो बढ़ते हैं अब यहां पर इस थम्ब कैसे बनता है पहले इसकी परिमाशा लिख देते हैं देखिए इस थम्ब जब बनता है जब आपका क्या इस्टेलगाइज वे दूसरा इस्टेलगमाइज आपस में मिल जाते हैं ठीक है बस और कुछ नहीं अब देखिए कैसे यह कंद्रा की छत है यहां से चुना गुला यह तो बन गया आपका क्या इस्टेलगाइज और इसी में से चुना निकला और टपकना शुरू कर दिया इस तरीके से ठीक है अब यह उपर बढ़ते हैं इस्टेलगमाइज अब चुना टपकरा है और नीचे भी आ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है इस तरीके से यह बन गया किया इस थम्ब क्या बन गया किस्टेलगमाइज बढ़र नीचे से इस बढ़ते नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलेंगे धन्यवाल